नमस्कार साथियों। साथियों, मैं आज आपको ऐसे कानून के बारे में बताने वाला हूँ जो आपका अवैध कब्जा बहुत ही जल्दी बिना कोर्ट जाए, बिना पैसा खर्च किए आपका हटेगा और चाहे आप किसी भी राज्य से हों, सभी राज्यों में ये नियम भी लागू होता है। ठीक है, ये धारा है एक सौ चौंसठ बी एन एस एस। ठीक है, पिछली धारा 145। सबसे बड़ी बात तो ये है कि अवैध कब्जा इस धारा से सबसे जल्दी आपको रिलीफ मिलेगा अगर विवाद है तो। अभी मैं आपको बताऊंगा कि किन किन विवादों से आप कैसे कैसे निपटें। देखिए साथियों, ये इसका सबसे बढ़िया कि सभी राज्यों में लागू होगा, चाहे आप कहीं से भी हों, बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, कश्मीर, कहीं से भी, ये प्रत्येक जगह कानून लागू होगा। अब आपकी ज़मीन पर कब्जा कर लिया है या कोई कर रहा है, करने का प्लानिंग कर रहा है, आप बहुत समय से काबिज हैं, कोई धमकी दे रहा है, सब में काम आने वाला है। ठीक है, एक चीज़ मैं और कहूँगा कि आप बेहतर कानूनी सलाह लेना चाहते हैं तो कॉन्टैक्ट नंबर हमारा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखिए साथियों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं तो देखिए, कब्जा हटवाने के लिए कई कई जो है सेक्शंस हैं। अब यहाँ पे एडवोकेट की गलती होती है, एक गलत राय आपको कब्जा भी नहीं हटाने देती है और आपका समय भी लगता है, पैसा भी बर्बाद होता है, कोर्ट कचहरी के चक्कर। पहले आप समझ लीजिए कब्जा हटवाने के कुछ तरीके। देखिए साथियों, जैसे मान लीजिए ये ज़मीन है, इस पर किसी ने कब्जा कर लिया है, मान लीजिए आज इस पर कभी किसी ने कब्जा कर लिया है, आप वकील के पास जाते हो तो वकील के पास कई सेक्शंस होते हैं। वकील के पास क्या मतलब कानून में कई सेक्शंस हैं जो कब्जा हटवाने के या ज़मीन को कब्जा संबंधी विवाद के अन्य अन्य तरीकों से हटवाने के लिए कई सेक्शंस भी हैं। ठीक है, लेकिन वकील को चाहिए, यानी कि आपके एडवोकेट को चाहिए कि वो सही डिसीजन लेके सही सेक्शंस में जाए जिससे आपका कब्जा जल्दी हटवाए। ठीक है, मान लीजिए आज किसी ने कब्जा किया है और वो चला गया साथियों, मान लीजिए धारा एक सौ चौंतीस यूपीआर यूपीआरसी में, वो चला गया स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट सेक्शन फाइव में, तो ये रेगुलर सूट होते हैं भाई, इनमें तो बहुत टाइम लगेगा। तो रेगुलर सूट में क्यों आना, जब आज कब्जा किया है तो ये तत्काल कब्जा है, ये तो प्रशासनिक से ही हट जाएगा, प्रशासनिक कार्रवाई से। तो यानी कि सबसे पहला स्टेप क्या होता है, जब आपका कब्जा है, ज़मीन संबंधी विवाद है, तो वकील उसको समझे अच्छे तरीके से कि ये किस सेक्शंस का मैटर बनता है और उस सेक्शंस में कार्रवाई की जाए। ठीक है ना। ये बहुत बड़ा साथियों, एक मैं आपको बताऊं, अच्छे वकील की एक अच्छे उसकी यही पहचान होती है कि वो सही सोच समझ कर डिसीजन ले कि आपका ये मैटर किस सेक्शन में पड़ेगा। ठीक है ना। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, देखिए साथियों, कि जैसे मान लीजिए कई बार पुलिस क्या करती है, आपसे मारपीट हो गई, पुलिस ने लगा दिया, थोड़ी बहुत चोट लग गई 307, ठीक है, बाद में 307 कोर्ट कैंसिल कर देता है कि नहीं इसमें 307 नहीं बनेगी। तो इसी पर, इसी तरीके से जब आपका ज़मीन कब्जा संबंधी विवाद है तो वो किस सेक्शन में जाना चाहिए जिससे आपको जल्दी रिलीफ मिले, किस सेक्शन में जाना चाहिए जहाँ पे आपका पैसा कम खर्च हो, समय कम खर्च हो, तो वो डिसीजन लेना सबसे बड़ा काम होता है। चलिए आइए तो मैं आपको बताऊंगा कि आप एक सही डिसीजन जल्दी कब्जा हटवाने के मामले में कैसे लें। एक चीज़ मैं आपको और बता दूंगा कि अगर आपका ज़मीन का अवैध कब्जा संबंधी कोई विवाद है, सीमांकन संबंधी विवाद है, मेड़ संबंधी विवाद है, टाइटल संबंधी विवाद है या ज़मीन संबंधी कोई विवाद है, तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप बेहतर सलाह ले सकते हैं मुझसे। कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है ना। इससे आपको ये फ़ायदा मिलेगा कि भाई आपका वकील सही कार्रवाई कर रहा है कि नहीं, या मान लीजिए आपका इस ज़मीन पे मैटर है तो आपको किस सेक्शन में जाना चाहिए, ठीक है, वो आपको मिलेगा जो कि बेहतर रहेगा। अब आ जाते हैं अपने टॉपिक पर। मान लीजिए साथियों एक्स प्रॉपर्टी है आपकी ये, ठीक है, आप रह रहे हो, काफ़ी दिनों से रह रहे हो, मान लीजिए दो साल से रह रहे हो। अब ए बंदा आया, आपका नाम है बी, आपको दबंगई से इसमें हटा दिया और अपन खुद कब्जा करके बैठ गया, बी को हटा दिया। आप वकील के पास जाते हो, अब वकील उसमें धारा छः में चला जाता है, मैं समझता हूँ उसने गलत किया है। धारा पाँच में चला जाता है, मैं समझता हूँ गलत किया उसने, क्योंकि धारा छः और पाँच में टाइम लगेगा। उसके लिए सबसे बढ़िया धारा जो है साथियों वो है एग्जीक्यूटिव एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के लिए सेक्शन एक सौ चौंसठ। अब मैं आपको बता दूं इसमें क्या है। देखिए इसने कब्जा कर लिया ये, ठीक है ना, ये आपको हटा दिया आज बी को, ए ने कब्जा कर लिया। सेक्शन एक सौ चौंसठ क्या कहता है, जब भी मान लीजिए कोई पानी को लेके या अचल संपत्ति को लेके विवाद होता है और ऐसी कंडीशन में अशांति भंग होती है तो दूसरा बंदा जो है वो एक सौ चौंसठ की कार्रवाई कर सकता है और मजिस्ट्रेट को फुल पावर है कि ए को निकाल के बी को कब्जा देगा, ठीक है। मान लीजिए ए का भी वो है इसमें रजिस्ट्री, बी का भी रजिस्ट्री है, ठीक है ना। अब बी दबंगों को लेके आया, हटा दिया, तो यहाँ पे एक सौ चौंसठ में एसडीएम को पावर है भाई, ठीक है। बी बेचारा कोर्ट थोड़ी नहीं जाएगा, रेगुलर सूट थोड़ी नहीं फाइल करेगा भाई, उसे निकाला गया है। सबसे पहले तो वो पुलिस ही को बुला सकता है कि भाई फलाना ए व्यक्ति जो है वो दबंगों को लेके आया है, काफ़ी असले लेके आया है भाई, आज वो हमें मार देगा, निकाल लेगा, तो पुलिस आ जाएगी। पुलिस सूचना करेगी एसडीएम को, एसडीएम कहेगा भाई ए और बी दोनों आइए मेरे न्यायालय में, अपने अपने साक्ष्य प्रस्तुत करिए, और साक्ष्य देकर ये जो एसडीएम है वो ये डिसाइड करेगा कि पहले से इस पर कब्जा किसका था, जिसका पहले से कब्जा होगा उसको कब्जा दिलाएगा, ठीक है ना। तो भाई ये मुझे लगता है कहीं ना कहीं एक सरसरी प्रक्रिया है जिसमें ज़्यादा समय नहीं लगता है। अब कई बार मैंने क्या देखा है भाई, इस प्लॉट पे कब्जा हो गया, ठीक है ना, बंदा एडवोकेट के पास गया, एडवोकेट ने रेगुलर सूट फाइल कर दिया, अब बेचारा तारीखें कर रहा है, पैसा भी खर्च कर रहा है, जबकि उससे धारा एक सौ चौंसठ में रिलीफ मिल सकती थी। तो कहने का मतलब है कि अगर मान लीजिए आपका कब्जा पुराना नहीं है, आपका कब्जा मान लीजिए कोई हटवाना चाह रहा है, धमकी दे के गया है, या मान लीजिए उसने आपको आजकल में निकालने का फैसला बना लिया, आपको लगता है वो दबंग लेके आएगा, जबरन घुसेगा, तो आप एक सौ चौंसठ की मदद लीजिए। अब एक सौ चौंसठ क्या कहती है वो आप जान लीजिए। जहाँ भूमि या पानी संबंधी संबंधित विवाद हो, शांति भंग होने की संभावना हो, ठीक है। एक सौ चौंसठ क्या कहती है, जब किसी कार्यकारी मजिस्ट्रेट के किसी पुलिस अधिकारी की रिपोर्ट से अन्य संतुष्ट होता है कि वह अपने स्थानीय क्षेत्र के भीतर किसी भूमि या पानी उसकी सीमाओं को लेकर शांति भंग हो सकती है, उसकी संभावना है, ठीक है, विवाद मौजूद है, तो वह लिखित रूप से एक आदेश देगा जिसमें उसने संतुष्ट होने का आधार बताया जाएगा और ऐसे विवाद संबंधित अपेक्षा की जाएगी वह एक निर्दिष्ट तिथि को समय पर व्यक्तिगत रूप से या वकील के माध्यम से न्यायालय में उपस्थित हों और अपने संबंधित लिखित बयान दें। विवाद के विषय में वास्तविक कब्जे के आधार पर संबंध में दावा, यानी कि वास्तविक कब्जे के आधार में, यानी कि प्रेजेंट टाइम वास्तविक कब्जा किसका था या किसका है, ठीक है ना। इस धारा के प्रयोजन के लिए अभियुक्त भूमि या जल से भवन, बाजार, मत्स्य पालन, फसलें, उपज या संपत्ति का किराया, मुनाफा भी शामिल है। आदेश की एक प्रतिशतता के दिए गए तारीख से ऐसे व्यक्ति को व्यक्ति को समन की सेवा के लिए दी जाएगी जैसा कि मजिस्ट्रेट निर्देशित करता है, और कम से कम एक प्रति एक प्रति किसी विनिर्दिष्ट विशिष्ट स्थान पर चिपकाकर प्रकाशित की जाएगी या विवाद के विषय में जो भी निकट हो, ठीक है ना। भाई कहने का मतलब ये है कि इसमें एसडीएम को ये पावर है कि भाई शांति भंग ना होने दी जाए। अगर ये इस पर दबंगई से घुसना चाह रहा है तो ए को रोका जाए, अगर इन्हें दबंगई से घुस भी गया है तो ए का सामान वगैरह सब खाली करा के बी का ही इसमें कब्जा रहना चाहिए। देखिए एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, कई लोग क्या कहते हैं, जब भी जमीन संबंधी विवाद होता है एक दूसरे से कहते हैं कि भाई तू जा कोर्ट कोर्ट स्टे लेके आ, वो कहता है कि तुम चले जाइए कोर्ट स्टे लेके आइए। मैं आपको बता दूं कि स्टे किसे लाना चाहिए, किसको कोर्ट में जाना चाहिए। मान लीजिए बी का इस पे, इस पे कब्जा है तीन साल से, ठीक है, तीन साल से कब्जा है इस पे। अब ए को लगता है कि भाई ये ज़मीन मेरी है, बी से बेहतर टाइटल ए का है, ए को लगता है मेरे पास डॉक्यूमेंट्स, तो ए को लड़ना नहीं चाहिए। अगर लड़ेगा तो बी एच बी चले जाएगा उसके मजिस्ट्रेट के पास, वो 145 यानी कि सीआरपीसी एक सौ चौंसठ की कार्रवाई कर देंगे। तो ए को आना चाहिए भाई कोर्ट में, section five specific relief act में, और इसे नोटिस भिजवाना चाहिए और न्यायालय को अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह दिखा के न्यायालय अगर मान लीजिए इससे संतुष्ट हो जाता है तो निकालने का ऑर्डर भी दे देगा। ये नहीं है कि ये जबरन गया, बी को बी को जबरन निकाल दिया, दबंगों को ले जाके लड़ाई होती है, मान लीजिए एक पक्ष मारा गया, ठीक है। अब साथियों मान लीजिए आपकी ज़मीन पर कब्जा था, एक उदाहरण मैं और दे दूं, मान लीजिए आपकी ज़मीन पर कब्जा था, बी का कब्जा है, ठीक है ना, ए ने मान लीजिए उसको निकाल दिया है, ठीक है, तो बी के पास ये राइट है कि भाई बी जो है लड़ाई झंझट ना करे ऐसे, वो सबसे पहले 145 अगर मान लीजिए शांति भंग वगैरह हो रही है तो जाए एक में, शांति भंग वगैरह नहीं हो रही है, उसे एक दो महीना हो गया है, किराएदार की हैसियत से या किसी अन्य हैसियत से रह रहा था, तो बजाय धारा छः में स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट में, ठीक है, क्योंकि स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट धारा छः कहती है कि मान लीजिए अगर कोई ऐसा व्यक्ति जो चल अचल संपत्ति से निकाल दिया गया है वो छः महीने के अंदर वापस कब्जा पाने के लिए केस कर सकता है, ठीक है ना। अगर आपको समझ में नहीं आया तो कोई दिक्कत नहीं, काफ़ी ये टिपिकल होता है। बाकी आप जो है अगर मान लीजिए कोई विवाद संबंधी है आपका तो आप बेहतर सलाह ले सकते हैं मुझसे। कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जब आप व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो आपको फ़ीस बता दी जाएगी, वन नाइन्टी रुपये फ़ीस है, आप उसे पे करके बात कर सकते हैं, बेहतर सलाह ले सकते हैं कि आपको किस सेक्शन में जाना चाहिए, किस सेक्शन में कार्रवाई करनी चाहिए और क्या आपकी अभी जो कार्रवाई चल रही है वो सही है कि नहीं। धन्यवाद।